Hello Friends, आप सभी का P N sir YouTube channel में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, arithmetic progression इस चैप्टर में इसके पहले वाले लेक्चर में हमने problem set 3 का क्वेश्चन नंबर 2 से लेकर क्वेश्चन नंबर 9 तक हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस किया है। इस वीडियो लेक्चर में हम problem set 3 के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10 से लेकर क्वेश्चन नंबर 14 तक हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को यहां पे हम बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। देखिए यहां जो हमें क्वेश्चन नंबर 10 दिया है, there are 37 terms in AP. AP में टोटल हमें 37 टर्म्स दिए गए हैं। The sum of the three terms placed exactly in the middle is 225 and the sum of the last three terms is 429. Find the AP. हमें यहां पे एपी फाइंड करना है। देखिए टोटल 37 टर्म्स है। देखिए फ्रेंड्स, मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूं। लुक here, suppose हमारे पास टर्म्स है T1, T2, T3, T4, T5, मतलब हमारे पास टोटल 5 टर्म्स है। ओके, इस यहां पे देखिए मिडल वाला टर्म हमें नंबर 3 का दिखता है T3। अब ये मिडल वाला नंबर हम यहां पे बाय ऑब्जर्वेशन देख रहे हैं, लेकिन अभी 37 टर्म्स है। 37 टर्म में से मिडल वाला नंबर हम कैसे सर्च करेंगे? देखिए यहां पे मैं आपको बताता हूं, यहां पे टोटल टर्म्स कितने हैं, 5 है। इस 5 में अगर 1 ऐड किया और उसको हमने 2 से डिवाइड किया तो ये 6/2 मतलब ये मिलेगा हमें 3। इसका मतलब जब 5 टर्म्स रहेंगे तब मिडल वाला टर्म थर्ड रहेगा। क्यों? हमने क्या किया, इस 5 में जो नंबर ऑफ टर्म्स थे उसमें हमने 1 को ऐड किया। यहां पे नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं देखिए, यहां पे n इक्वल्स टू है 37। जैसे यहां पे n इक्वल्स टू 5 था तो हमने 5 प्लस 1 अपॉन 2 लिया है मिडल टर्म के लिए। तो यहां का जो मिडल टर्म रहेगा, ध्यान दीजिए, यहां का मिडल टर्म, इस एपी का मिडल टर्म मतलब n plus one upon two मतलब 37 plus one upon two, 37 plus 1 is 38 upon two और 38 अपॉन 2 मतलब ये मिलेगा 19। तो मिडल वाला जो टर्म है, देयरफॉर मिडल टर्म is, ध्यान दीजिए, मिडल टर्म is ये रहेगा T19, ये यहां पे मिडल टर्म है। ओके, हमें क्या दिया है, the sum of the three terms placed exactly in the middle. जैसे मिडल वाला टर्म अगर T3 है तो थ्री टर्म्स क्या रहेंगे, T3 के पहले का एक टर्म और T3 के बाद में का एक टर्म, मतलब T2, T3, T4। तो अगर यहां पे मिडल वाला टर्म T19 है तो यहां हमें क्या दिया गया है, इसके पहले का एक टर्म मतलब T18, फिर उसके बाद का एक टर्म T19 और फिर उसके बाद का एक टर्म T20, मतलब T18 plus T19 plus T20 equals to हमें दिया है 225। ठीक है ना, ये फ्रॉम फर्स्ट कंडीशन हमने यहां पे लिया है। देखिए the sum of the three terms placed exactly in the middle is 225। तो T18 plus T19 plus T20 equals to 225। It is from first condition. First condition हमें जो यहाँ पे दिया है। देखिए फ्रेंड्स, हमें Tn पता है, Tn equals to a plus n minus one into d.
सपोज इस एपी का फर्स्ट टर्म ए है और कॉमन डिफरेंस डी है, तो T N equals to A plus N minus one D रहेगा। अब ये जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला में ध्यान दीजिए, इस फॉर्मूला में हम okay n equals to 18 put करेंगे। ध्यान दीजिए, पुट n equals to 18, फिर n equals to 19 और n equals to 20। इस फॉर्मूला में अगर हमने n का वैल्यू 18, n का वैल्यू 19 और n का वैल्यू 20 सब्स्टिट्यूट किया तो हमें क्या मिलेगा, यहां पे रहेगा T eighteen equals to A plus eighteen minus one मतलब 17d, ठीक है। फिर उसके बाद में T nineteen equals to क्या रहेगा, T nineteen equals to A plus nineteen minus one मतलब 18, तो ये रहेगा a प्लस एटीन डी। फिर अगर हमने T n equals to twenty substitute किया तो ये मिलेगा हमें T twenty equals to A plus, यहाँ पे रहेगा ये नाइनटीन डी, ट्वेंटी माइनस वन मतलब 19। और इन सभी का हम यहाँ पे लेते हैं सम, ध्यान दीजिए, तो इन सभी का सम हमें क्या मिलेगा, टी एटीन फिर प्लस टी नाइनटीन फिर plus T twenty equal to A plus A plus A मतलब ये रहेगा थ्री ए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इस 19 में से 1 हमने यहाँ पे ऐड किया तो ये 18 होगा, मतलब, और यहाँ पे 18 हो जाएगा, 19 में से एक कम किया तो ये 18 हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा, 18 थ्री जा 54, तो इसका सम हमें मिलेगा 54d। समझ रहे हैं ना आप? या फिर सीधा सीधा सम लीजिए, मैंने क्या किया, इस 19 में से एक कम करके यहाँ पे ऐड किया तो ये 18 होगा, ये 18 का टर्म, ये 18 का टर्म, 18 थ्री जा 54, तो इस प्रकार से three A plus fifty four D हमें मिला है। अब ये T eighteen plus T nineteen plus T twenty का वैल्यू कितना है, 225। Therefore 225 equals to 3a plus 54d। इसका मतलब 3a plus 54d equals to हम 225 ले सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे दोनों साइड को 3 से भी डिवाइड कर सकते हो, तो हमें ये यहाँ पे 3 से डिवाइड कर सकते हैं, इसे भी 3, ये 3 से ये डिविजिबल है, ये भी डिविजिबल है, तो आप दोनों साइड को 3 से डिवाइड कर सकते हो, ठीक है, या फिर इसे इस प्रकार से रखा तो भी चलेगा। अब सेकंड कंडीशन हमें क्या दिया है, from given second condition, from second condition, ठीक है ना। हमने फर्स्ट कंडीशन तो लिया कि वहां के मिडल 3 टर्म्स का सम हमने 225 लिया। अब देखिए यहां पे हमें क्या दिया है, sum of the last 3 terms, last वाला टर्म क्या है 37 नंबर का, तो लास्ट 3 टर्म्स क्या रहेंगे फिर ध्यान दीजिए, ये रहेगा यहाँ पे 35 T thirty five plus T thirty six plus T thirty seven, now this is equals to, समझ रहे हैं आप, लास्ट वाला टर्म 37 नंबर का है तो T thirty five plus T thirty six plus T thirty seven equals to हमारे पास रहेगा 429। चलिए इसे कहते हैं हम थर्ड, ठीक है। फिर से हम फॉर्मूला में put n equals to 35, n equals to 36, n equals to 37 in formula. Formula में हम ये टर्म्स यहां पे सब्स्टिट्यूट करते हैं।
ओके, तो देखिए फॉर्मूला हमें क्या देगा, T thirty five, okay, T thirty five equals to रहेगा A plus thirty four D, क्योंकि एन का वैल्यू हमने थर्टी फाइव लिया है। अब एन का वैल्यू थर्टी सिक्स लेते हैं तो T thirty six equals to A plus ये रहेगा थर्टी फाइव डी। अगर हम एन का वैल्यू थर्टी सेवन सब्स्टिट्यूट करते हैं तो T thirty seven equals to A plus thirty six D, और इन सभी का हम यहाँ पे लेते हैं सम, तो ये मिलेगा हमें T thirty five plus T thirty six plus T thirty seven equals to A plus A plus A, मतलब ये रहेगा थ्री ए। ओके, तो यहाँ पे या थर्टी सिक्स में से अगर एक यहाँ पे ऐड करते हैं वन, तो यहाँ पे ये थर्टी फाइव होगा, ये थर्टी फाइव होगा, ये भी थर्टी फाइव होगा, इसका मतलब ये मिलेगा हमें one hundred and five D. T thirty five plus T thirty six plus T thirty seven का वैल्यू फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन है, therefore four hundred twenty nine equals to three A plus one hundred five D. और यहाँ पे मैं लिखता हूँ यूजिंग, ओके, यूजिंग थर्ड, हमने यहाँ पे थर्ड को अप्लाई किया है, ठीक है ना। जिस प्रकार से यहाँ पे हमें लिखना चाहिए था यूजिंग फर्स्ट, यहाँ पे हमने फर्स्ट को यूज किया है। इसका मतलब ध्यान दीजिए, इसका मतलब three A plus one hundred five D equals to four hundred twenty nine रहेगा, इसे कहते हैं हम इक्वेशन फोर्थ। ये पूरा काम हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें एपी एपी के टर्म्स फाइंड करने हैं। एपी के टर्म्स फाइंड करने के लिए हमें क्या क्या फाइंड करना होगा, हमें ए का और डी का वैल्यू पता करना जरूरी है, ठीक है ना। एपी के टर्म्स हम तभी फाइंड कर सकते हैं जब हमें ए और डी पता हो। तो ए और डी का वैल्यू फाइंड करने के लिए अब हमारे पास दो इक्वेशन है, इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन फोर्थ। हम क्या करेंगे, देखिए ध्यान दीजिए, इक्वेशन थर्ड को, इक्वेशन थर्ड को हम सब्सट्रैक्ट करते हैं। ओके, यहां पे मैं लिखता हूं सब्सट्रैक्टिंग इक्वेशन थर्ड नहीं, सॉरी इक्वेशन ये सेकंड, सब्सट्रैक्टिंग इक्वेशन सेकंड, ध्यान दीजिए, subtracting equation second, okay, from fourth, equation second को फोर्थ में से सब्सट्रैक्ट कर लेते हैं। देखिए इक्वेशन फोर्थ हमारे पास है three A plus one hundred five D equals to four hundred twenty nine. इसमें से इस इक्वेशन को माइनस करना है, मतलब three A plus fifty four D equals to two hundred and twenty five. इसका लेना है हमें सब्सट्रैक्शन, ये माइनस, ये माइनस और ये माइनस होगा, तो ये three A three A cancel होगा। One hundred five minus fifty four, it will be fifty one D, ठीक है। Nine minus five four, two minus two zero, four minus two two, तो fifty one D equals to two hundred four, इसका मतलब डी इक्वल्स टू मिलेगा two hundred four upon fifty one, इसका मतलब फोर, तो डी का वैल्यू हमारे पास फोर है।
ओके, अब ये d का वैल्यू 4 या तो हम इक्वेशन सेकंड में सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं या फिर इक्वेशन फोर्थ में सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं to find the value of a। Okay, तो यहां पे मैं लिखता हूं put d equals to 4 in equation second. इसे हम इक्वेशन सेकंड में सब्स्टिट्यूट करेंगे। इस इक्वेशन में d का वैल्यू अगर 4 हमने सब्स्टिट्यूट किया तो देखिए हमें 3a प्लस इस 54 को अगर हमने 4 से मल्टीप्लाई किया, d का वैल्यू 4 सब्स्टिट्यूट करना है, 54 को 4 से मल्टीप्लाई किया तो ये 216 हो जाएगा। 216 इक्वल्स टू हमारे पास है 225। ठीक है, इसका मतलब ध्यान दीजिए 3a इक्वल्स टू हमारे पास रहेगा 225 माइनस 216, it will be 9, मतलब a का वैल्यू हमारे पास रहेगा सिंपली 3। ठीक है ना, a का वैल्यू 3 और d का वैल्यू हमें 4 मिला है। अब ये दोनों वैल्यू यूज करके हम टर्म्स फाइंड करेंगे एपी के। देखिए T1 equals to A equals to रहेगा 3, फिर T2 equals to रहता है T1 plus D। T1 का वैल्यू 3 है, D का वैल्यू 4 है, 3 plus 4 it will be 7। Okay, फिर हमें T3 find करना है। T3 is T2 plus D। T2 का वैल्यू 7 है, उसमें 3 को ऐड किया, सॉरी उसमें 4 को ऐड किया क्योंकि D का वैल्यू 4 है, 7 में 4 को ऐड किया तो ये हमें मिलेगा 11। उसी प्रकार से T4 इक्वल्स टू रहेगा T3 plus D, मतलब 11 प्लस 4 इक्वल्स टू 15। तो इस प्रकार से हमने एपी के पहले 4 टर्म्स फाइंड किए, तो उस प्रकार से हम एपी को लिख सकते हैं। Now therefore the required AP, यहां का जो रिक्वायर्ड एपी रहेगा, the required AP is, AP के टर्म्स क्या क्या रहेंगे, 3, 7, 11, 15 एंड सो ऑन, इस प्रकार का ये एपी रहेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए हमें यहाँ पे एपी के टर्म्स फाइंड करने थे, ध्यान दीजिए एपी के हमें टर्म्स फाइंड करने थे, तो उन टर्म्स को फाइंड करने के लिए हमने जो दो कंडीशंस प्रॉब्लम में दिए थे उन दो कंडीशन को यूज करके इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन फोर्थ, ऐसे दो इक्वेशन ए और डी में यहाँ पे फॉर्म किए। उन इक्वेशन को as a simultaneous equation solve करके हमने ए और डी के वैल्यू फाइंड किए और उन ए और डी के वैल्यू को यूज करके हमने एपी के टर्म्स यहाँ पे फाइंड किए। तो रिक्वायर्ड एपी रहेगा 3, 7, 11, 15 एंड सो ऑन। ओके, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। Question number 11 is, if the first term of an AP is A, the second term B and the last term C, then show that the sum of the terms of the AP is A plus C into inside the bracket B plus C minus 2A upon 2 into inside the bracket B minus A. देखिए क्वेश्चन नंबर 11 जो है इसे स्टार दिया है, मतलब ये एज अ हॉट क्वेश्चन हमें एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट टर्म जिसे हम T1 कहते हैं ये हमारे पास A है, फिर सेकंड टर्म T2 ये हमारे पास B है, और लास्ट वाला टर्म मतलब Tn ये यहाँ पे दिया है हमें C। तो इस प्रकार से T1, T2 और Tn ये हमें यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। Sum of the terms of the AP मतलब SN, Nth terms of AP मतलब एस एन इक्वल टू हमें प्रूव करना है a plus c into b plus c minus two upon two into b minus a. ये क्या है? Sum of the sum of the terms of the AP, मतलब sum of the n terms of the AP, मतलब S N, S N equals to हमें ये प्रूव करना है। ठीक है, देखिए फर्स्ट और सेकंड टर्म अगर हमें पता है तो हम कॉमन डिफरेंस डी फाइंड कर सकते हैं। Common difference d is T two minus T one, मतलब ये रहेगा b minus a. Okay, now let us find, अब यहां पे हम फाइंड करते हैं नंबर ऑफ टर्म्स कितने रहेंगे। Let us find the number of terms. Okay, यहां पे नंबर ऑफ टर्म्स कितने रहेंगे, मतलब n का वैल्यू हम यहां पे फाइंड करते हैं। ओके, देखिए हमारे पास फॉर्मूला है T n equals to a plus n minus one into d. ठीक है, अब टी एन का वैल्यू हमारे पास सी है, c equals to a plus n minus one into d का वैल्यू है बी माइनस ए। ध्यान दीजिए, therefore c minus a equal to, इस ए को ट्रांसफर करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में तो सी माइनस ए होगा। अब हम क्या कर रहे हैं, let us find the number of terms. इस एपी के हम नंबर ऑफ टर्म्स कितने रहेंगे, मतलब n का वैल्यू यहां पे हम फाइंड कर रहे हैं। Okay, let us find the number of terms, मतलब that is n हम यहां पे कैलकुलेट कर रहे हैं। c minus a equals to n minus one into ये रहेगा b माइनस ए। इसका मतलब c minus a upon b minus a equals to रहेगा n minus one. समझ रहे हैं ना आप? ओके, अब इस माइनस वन को ट्रांसफर करते हैं तो c minus a upon b minus a, ध्यान दीजिए, plus one equal to n रहेगा। अब इस b minus ए से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो c minus a plus b minus a upon b minus a equal to रहेगा n। ठीक है, इसका मतलब देखिए c plus b, या फिर हम इसे लिख सकते हैं b plus c, b plus c minus two a, b plus c minus two a upon b minus a equal to रहेगा n। इसका मतलब देखिए ध्यान दीजिए, n इक्वल्स टू क्या है, b plus c minus two a upon b minus a. ये हमें n का वैल्यू मिला है, b plus c minus two a upon b minus a. चलिए इसे कहते हैं हम फर्स्ट। ठीक है, अब देखिए sum of the sum of the terms of AP, जिसे हम एस एन कहते हैं, एस एन का फॉर्मूला हमारे पास है n by two into inside the bracket twice a plus n minus one into d, या फिर हम ये फॉर्मूला इस प्रकार से भी ले सकते हैं T one plus T two. Okay, S n equals to n by two into T one plus T two, sum of the terms of the AP का फॉर्मूला। ठीक है, इसका मतलब S n equals to n का वैल्यू अब हमारे पास है b plus c minus two a upon b minus a, ये है n का वैल्यू अपॉन कितना है टू। ठीक है ना, ये हम एस एन इक्वल्स टू ले रहे हैं, ध्यान दीजिए। Now into inside the bracket T one plus T two, what is T one? T one is a और टी टू का वैल्यू बी है, तो ये रहेगा यहाँ पे ए प्लस बी।
ठीक है ना, A plus B, sorry T one plus T N formula है, सॉरी ये T one plus T N है, मैंने T one plus T two लिखा है। S N equals to N by two into inside the bracket T one plus T N, ये फॉर्मूला है, first term plus last term. Twice A plus N minus one into D, ये जो है T one plus T N का फॉर्मूला है। तो ये T one plus T N मतलब ये रहेगा ए प्लस सी, ठीक है ना। फॉर्मूला क्या है, T one plus T N, S N equals to N by two into inside the bracket T one plus T N, या फिर आप ले सकते हो two A plus N minus one into D, वो भी ले सकते हो ब्रैकेट में। अब ये बी माइनस ए और टू का प्रोडक्ट होगा, इसका मतलब S N equals to B plus C minus two A upon two into B minus A into रहेगा ए प्लस सी, ठीक है। चाहे तो हम इसे लिख सकते हैं S N equals to A plus C into inside the bracket B plus C minus two A upon two into B minus A. हमें क्या प्रूव करना था, then show that the sum of the terms of the AP. Therefore हम क्या लिखेंगे, the sum of the terms of AP, okay, the sum of the terms of the AP मतलब n terms of the AP is, हमने यहाँ पे क्या प्रूव किया है, a plus C into B plus C minus two A and this whole term divided by two into B minus A, okay. और यही हमें प्रूव करना था, तो यहाँ पे लिखेंगे हम हेंस प्रूव्ड, यही हमें यहाँ पे शो करना था, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। Question number 12 is, if the sum of first p terms of an AP is equal to the sum of first q terms, इसका मतलब SP equals to SQ ऐसा हमें दिया है। Sum of the first p terms is SP, sum of the first q terms is SQ, SP equals to SQ ऐसा हमें यहाँ पे दिया है। Then show that the sum of its first p plus q terms, मतलब S suffix p plus q, sum of first p plus q terms मतलब S suffix p plus q, ये हमें प्रूव करना है जीरो, ठीक है ना। देखिए हमें क्या दिया है, S P equals to S Q दिया है और S suffix P plus Q equal to prove करना है हमें जीरो। Very simple, okay. देखिए यहाँ पे हम कंसिडर करते हैं let A be the first term. Suppose इस ए पी का फर्स्ट टर्म हम कंसिडर करते हैं A, A and D be the common difference, और यहाँ का कॉमन डिफरेंस हम कंसिडर करेंगे D, and D be the common difference of A P, ऐसा सपोज हमने यहाँ पे कंसिडर किया है, okay. Now the sum of, ध्यान दीजिए, the sum of first P terms, okay, first P terms of AP, ये हमारे पास रहेगा, फॉर्मूला है हमारे पास एस पी मतलब एस एन का, तो S P equals to P by two into inside the bracket two A plus P minus one into D. S N का फॉर्मूला हमने यूज किया, S N equals to N by two into inside the bracket two A plus N minus one into D. Okay, उसी प्रकार से now the sum of first Q terms, okay, the sum of first Q terms of A P, A P के फर्स्ट क्यू टर्म्स का सम रहेगा S Q equals to Q by two into inside the bracket two A plus Q minus one into D. ठीक है, अब हमें क्या दिया है, फ्रॉम, ध्यान दीजिए, फ्रॉम गिवन कंडीशन, हमें प्रॉब्लम में क्या कंडीशन दिया गया है, S P equals to S Q. Okay, ये हमें दिया है। इसका मतलब what is S P, S P is P by two into inside the bracket two A plus P minus one into D equals to S Q is Q by two into inside the bracket two A plus Q minus one into D. देखिए फ्रेंड्स, ये जो कैलकुलेशन हम यहाँ पे ले रहे हैं सेम इसी प्रकार का कैलकुलेशन हमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन में भी कंसिडर करना है, तो ठीक तरह से ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे दोनों साइड को हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब ये टू और ये टू कैंसिल होगा। मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स, ध्यान दीजिए, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय टू, दोनों साइड को सपोज हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, two into P by two, two two cancel, two into Q by two, two two cancel. तो इसका मतलब हमारे पास रहेगा P into inside the bracket two A plus P minus one into D equals to Q into inside the bracket two A plus Q minus one into D. अब सपोज अगर हमने P से मल्टीप्लाई कर लिया तो ये मिलेगा टू ए पी, इस P से P minus one को मल्टीप्लाई किया तो P square minus P into D. देखिए P से हमने P minus one को मल्टीप्लाई किया, उसी प्रकार से Q से टू ए को मल्टीप्लाई किया तो टू ए क्यू, Q से Q minus one को मल्टीप्लाई किया तो Q square minus Q into D रहेगा। ठीक है, ये पूरे टर्म्स हम इधर ट्रांसफर करते हैं। इसका मतलब हमारे पास रहेगा टू ए पी प्लस, ध्यान दीजिए, P square minus P into D, फिर minus two A Q minus two A Q minus Q square minus Q into D, Q square minus Q into D equal to zero. ठीक है, तो अब हमारे पास रहेगा two A P minus two A Q, okay, plus इन दो टर्म को हम साथ में लेते हैं, P square minus P into D minus Q square minus Q into D, now this is equals to zero. ठीक है, अब यहां से हम टू ए को बाहर ले सकते हैं तो ब्रैकेट में p माइनस क्यू रहेगा, प्लस अब इसे हम ले सकते हैं P square D minus P D, okay, minus फिर ये Q square D, Q square D minus minus plus Q D, now this is equal to zero. देखिए हमने d से मल्टीप्लाई किया तो P square, P square D minus P D, यहां पे d को मल्टीप्लाई किया q square से, Q square D minus Q D, लेकिन ये माइनस साइन है तो minus Q square plus Q D equal to zero रहेगा, ठीक है। अब देखिए इन टर्म्स को हम साथ में लेते हैं। Now twice A into inside the bracket P minus Q plus, ठीक है, इन दो टर्म्स को साथ में लेते हैं, P square D minus Q square D, फिर यहां पे minus P D plus Q D, now this is equals to zero. Okay, ये जो पहले दो टर्म्स है, ध्यान दीजिए, यहां से अगर सपोज हमने कंप्लीट पूरे टर्म में से सपोज d को बाहर लिया पूरे टर्म में से, ठीक है ना, यहां पे d से मल्टीप्लाई किया वैसा चलेगा, या फिर सपोज हम यहां पे इसे इस प्रकार से भी ले सकते हैं। देखिए मैं थोड़ा सा यहां पे इसे इस प्रकार से लिखता हूं, मतलब एक स्टेप हमारा बचेगा, कौन सा, ये पूरे टर्म में से देखिए यहां पे d है और यहां पे d है, तो d को हम कॉमन लेते हैं। D को अगर बाहर कॉमन लिया तो ये रहेगा p square minus p, फिर माइनस से मल्टीप्लाई किया तो minus Q square plus Q, now this is equal to zero. हमने सपोज d को उस टर्म में से, कंप्लीट टर्म में से d को हमने बाहर लिया है, तो d into inside the bracket P square minus P, फिर ये minus Q square plus Q. अब देखिए इन दो टर्म्स को हम साथ में लेते हैं, कौन से, P square minus Q square और फिर ये minus P plus Q equal to zero, इस प्रकार से इसको हमने लिखा है। Now twice A into inside the bracket P minus Q plus D into inside the bracket P square minus Q square के दो फैक्टर्स, एक रहेगा P minus Q, दूसरा रहेगा P plus Q. A square minus B square के दो फैक्टर्स हमें पता है, A minus B, A plus B. यहां से अगर हमने माइनस वन को बाहर लिया तो ब्रैकेट में रहेगा P plus P minus Q, क्योंकि माइनस वन बाहर ले रहे तो इस प्लस की जगह यहां पे माइनस होगा, समझ रहे हैं ना आप। हमने माइनस को बाहर लिया तो ये P minus Q बनेगा। Now this is equals to zero. ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है, इस स्क्वायर ब्रैकेट में ये p minus Q और ये p minus Q हमें सेम दिख रहा है, तो यहां से अगर हमने p minus Q को बाहर लिया, twice A into inside the bracket P minus Q plus D into inside the bracket क्या रहेगा, p minus Q बाहर लिया तो ब्रैकेट में रहेगा p plus Q minus one, now this is equals to zero. देखिए फ्रेंड्स हमने p minus Q को बाहर लिया, ठीक है ना, इस p minus Q को बाहर लिया, ये d के साथ p minus Q रहेगा, फिर ये p plus Q minus one हो जाएगा, p plus Q minus one equal to zero. अब यहां पे p minus Q है, देखिए ये फर्स्ट टर्म में p minus Q है, सेकंड टर्म में भी p minus Q है, तो p minus Q को अगर हम बाहर लेते हैं, ध्यान दीजिए p minus Q को अगर हमने बाहर लिया तो ब्रैकेट में हमारे पास रहेगा two A plus D into inside the bracket P plus Q minus one equal to zero.
Okay, P minus Q equals to twice A plus D into P plus Q minus one equal to zero. देखिए friends, P, P is not equals to Q ऐसे दिया है। अगर P Q के बराबर नहीं है तो P minus Q zero नहीं है। अगर P और Q same नहीं तो डिफरेंस जीरो नहीं आएगा। इसका डिफरेंस जीरो कब रहेगा? जब ये दोनों सेम रहेंगे। अब ये दोनों सेम नहीं है मतलब डिफरेंस जीरो नहीं है, मतलब ये नॉन जीरो टर्म है। अगर ये नॉन जीरो टर्म है तो इस टर्म से हम उधर डिवाइड कर सकते हैं। तो इसको हम लिख सकते हैं ट्वाइस ए प्लस, सिर्फ इसे लिखते समय मैं इस प्रकार से लिखता हूँ P plus Q minus one into D. ये D into P plus Q minus one है, इसको मैंने P plus Q minus one into D लिखा है। Now this is equals to zero upon P minus Q. हम यहाँ पे इसे इस प्रकार से Q ले सकते हैं क्योंकि P is not equals to Q। P Q के बराबर नहीं, इसका मतलब P minus Q is not equal to zero. तो इसके कारण देखिए, इसके कारण आपने सिर्फ इतना लिखा तो भी चलेगा, P is not equal to Q। ये जो साइन आपको दिख रहा है ना, इसे कहते हैं हम इंप्लाइज। इसे हम क्या कहेंगे? Implies. P is not equals to Q implies P minus Q is not equals to zero. ठीक है, देखिए ध्यान दीजिए। ओके, अब हम क्या करेंगे, देखिए zero upon P minus Q मतलब ये जीरो मिलेगा। इसका मतलब twice A plus P plus Q minus one into D equal to हमारे पास रहेगा जीरो। ये P minus Q non zero है, इसके कारण zero upon P minus Q का आंसर हमें जीरो मिलेगा। और चलिए इसे कहते हैं हम फर्स्ट, ध्यान दीजिए, it is equation first. Okay, फिर इसके बाद देखिए अब हमें क्या फाइंड, हमें क्या शो करना है, the sum of its first P plus Q terms. देखिए ये हम किस प्रकार से ले सकते हैं, the sum of first P plus Q terms, P plus Q terms of AP, AP के P plus Q term का सम। देखिए एस एन का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, एस एन इक्वल्स टू है n by two into inside the bracket two A plus n minus one into D. Okay, it is sum of the first n terms. अब हमें क्या लेना है, sum of first P plus Q terms. इसका मतलब S into sorry S suffix P plus Q. जैसे यहां पे एस एन है वैसे यहां पे S suffix P plus Q. अब जहां एन है वहां पे पी प्लस क्यू रखना पड़ेगा, मतलब ये P plus Q upon two Q, because हमें sum of the first P plus Q formula, sum of the first P plus Q ये फाइंड करना है। इसका मतलब ये जो फॉर्मूला एस एन का, इस फॉर्मूला में एन की जगह हमें क्या सब्स्टिट्यूट करना है, पी प्लस क्यू। तो ये रहेगा P plus Q upon two, फिर ये into inside the bracket two A plus, फिर से एन की जगह पी प्लस क्यू और फिर माइनस वन इंटू डी रहेगा। ठीक है ना, two A plus P plus Q minus one into D. देखिए friends, two A plus P plus Q minus one into D का वैल्यू कितना है, जीरो है। इसका मतलब S suffix P plus Q equals to P plus Q upon two into रहेगा जीरो।
okay, into zero. हम क्या कहेंगे, यूजिंग फर्स्ट, यूजिंग फर्स्ट, हमने यहाँ पे फर्स्ट को यूज किया है। इसका मतलब देखिए, इसका मतलब यस सफिक्स, ध्यान दीजिए, इसका मतलब S suffix P plus Q, ये जो है इसका आंसर हमें क्या मिलेगा। देखिए ये टर्म जीरो है, twice A plus P plus Q minus one into D का वैल्यू जीरो है, जीरो से P plus Q upon two को मल्टीप्लाई किया तो आंसर मिलेगा हमें जीरो। इसका मतलब क्या, इसका मतलब the sum of first P plus Q terms is zero. देखिए S suffix P plus Q equals to zero, इसका मतलब the sum of its first P plus Q terms is zero, क्योंकि the sum of first P plus Q terms of AP का फॉर्मूला है S suffix P plus Q, और यहाँ पे हमने S suffix P plus Q equal to zero prove किया है और यही हमें यहाँ पे शो करना था। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। Number 13 is if m times the mth term of AP is equal to n times its nth term, then show that m plus nth term of AP is 0. इसका मतलब क्या, देखिए mth term of AP, m times मतलब m into T M, okay, m time, m times the mth term of AP is equal to n times the nth term of AP, मतलब m T M equals to n T N. अगर ऐसा है तो क्या प्रूव करना है, show that m plus nth term, मतलब T suffix m plus n, m plus nth term, nth term, nth term क्या लेते हैं टी एन, mth term क्या लेते हैं टी एम, उसी प्रकार से m प्लस nth term क्या रहेगा T suffix m plus n. ये m प्लस nth term हमें क्या प्रूव करना है जीरो। अगर m T M equals to n T N है तो T suffix m plus n equal to हमें प्रूव करना है जीरो। देखिए इसके पैर के पास जो हम लिखते हैं उसके उसको कहते हैं हम सफिक्स, अगर इसके सर के ऊपर लिखेंगे तो इंडेक्स, पैर के पास लिखेंगे तो सफिक्स। तो T suffix m plus n equal to zero, T suffix m plus n equal to zero यहां पे हमें प्रूव करना है। ओके, देखिए friends, nth term of AP, okay, nth term of AP, suppose हम यहां पे कंसीडर करेंगे, देखिए ध्यान दीजिए, let A be the, let A be the first term, let A be the first term, okay, and small d be the common difference, and small d be the common difference. Suppose यहां पे d क्या है, common difference of AP। अगर ऐसा है तो nth term of AP, ध्यान दीजिए, nth term of AP रहेगा T N equals to क्या रहता है A plus n minus one into D, और उसी प्रकार से mth term of AP, A P का जो mth term है ये रहेगा हमारे पास T suffix m equals to a plus m minus one into d. ठीक है, हमें क्या दिया है, what is given from given condition. देखिए ध्यान दीजिए, हमें क्या दिया है, फ्रॉम गिवन कंडीशन। हमें यहाँ पे क्या कंडीशन प्रोवाइड किया गया है, m times mth term equal to n times nth term, ये हमें दिया गया है। इसका मतलब m into inside the bracket कितना रहेगा, a plus m minus one into d equals to n into inside the bracket, okay, a plus n minus one into d. ठीक है, अगर m से मल्टीप्लाई किया तो m a plus m से m माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो m square minus m d. उसी प्रकार से n से n को मल्टी a को मल्टीप्लाई किया तो एन ए, n से n माइनस वन को मल्टीप्लाई किया तो n square minus n into d. इसका मतलब m a minus n a equals to n square minus n, या फिर इन सभी टर्म्स को मैं इसे इस प्रकार से लिखता हूं, इन सभी टर्म्स को सपोज हम लेफ्ट हैंड साइड में ट्रांसफर करेंगे, मतलब m a plus m square minus m into d minus n a minus n square minus n into d equal to zero. अब इन दो टर्म्स को साथ में लेते हैं, मतलब m a minus n a, इन दो टर्म्स को साथ में लेते हैं, m square minus m into d minus n square minus n into d equal to zero. अब इन पहले दोनों टर्म में से देखिए ध्यान दीजिए, ये जो दो टर्म्स हमारे पास है इसमें से हम बाहर ले सकते हैं किसे, ए को। अगर इसमें से हमने ए को बाहर लिया तो ब्रैकेट में हमारे पास रहेगा m माइनस एन प्लस, अब यहां से और यहां से d को बाहर ले सकते हैं, तो देखिए ब्रैकेट में क्या रहेगा, m square minus m minus n square minus n outside the bracket d equal to zero. हमने d को बाहर लिया है, ठीक है। इसका मतलब a into m minus n plus m square minus m, इस माइनस साइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एन स्क्वायर और फिर ये हो जाएगा plus n into d equal to zero. ठीक है, इसका मतलब a into m minus n plus m square minus n square, इन दो टर्म को एसोसिएट किया मतलब साथ में लिया है। फिर उसके बाद में माइनस यम प्लस एन ऐसा लिखते हैं। देखिए हमने क्या किया, m square minus n square को साथ में लिया, फिर ये minus m plus n outside the bracket d equal to हमारे पास रहेगा जीरो। इसका मतलब a into inside the bracket m minus n, m square minus n square के दो फैक्टर्स रहेंगे, m माइनस एन और m प्लस एन।
ठीक है, इन दोनों टर्म में से माइनस साइन को बाहर लेते हैं तो ब्रैकेट में m minus n outside the bracket d equal to zero रहेगा। ठीक है, इन दोनों टर्म में से हमने माइनस साइन को मतलब माइनस वन को, ठीक है, ये समझ में नहीं आएगा, ये समझ में आएगा आपके, माइनस वन को हमने बाहर लिया, माइनस वन को बाहर लिया तो ब्रैकेट में m माइनस एन मिलेगा। देखिए यहाँ पे m माइनस एन है और यहाँ पे भी m माइनस एन है, तो स्क्वायर ब्रैकेट में से हम m माइनस एन को बाहर लेते हैं, मतलब a into inside the bracket m minus n plus m minus n into inside the bracket क्या रहेगा, यहाँ पे रहेगा m प्लस एन और फिर इस सेकंड प्लेस पे रहेगा माइनस वन, क्योंकि m माइनस एन को हमने बाहर लिया। यहां से m माइनस एन को बाहर लिया तो m प्लस एन, यहां से m माइनस एन को बाहर लिया तो minus one into d equal to zero. ठीक है, इस कंप्लीट टर्म में से हम m माइनस एन को बाहर लेते हैं। अगर सपोज हमने m माइनस एन को बाहर लिया, m माइनस एन को बाहर लिया तो ब्रैकेट में रहेगा a plus, okay, a plus m plus n minus one, okay, देखिए यहां पे क्या है a, फिर यहां पे m plus n minus one और इंटू रहेगा d, now this is equal to zero. हमने m माइनस एन को बाहर लिया तो m plus n minus one into d रहेगा, यहां पे सिंपली a रहेगा। ठीक है, अब देखिए a plus m plus n minus one into d equal to zero upon m minus n ले सकते हैं, लेकिन ये तभी ले सकते हैं, देखिए फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, ये प्रॉब्लम थोड़ा सा हमें पूरा नहीं दिया, इस प्रॉब्लम में एक कंडीशन देना बहुत जरूरी था कि यहां पे जो m माइनस एन है इसे जीरो को डिवाइड करने के लिए m माइनस एन नॉन जीरो रहना जरूरी है, मतलब m is not equal to n। जैसे इसके पहले क्वेश्चन में p is not equal to q दिया था, उसी प्रकार से यहां पे भी m is not equal to n देना चाहिए था, लेकिन मैं लेता हूं यहां पे, देखिए ध्यान दीजिए मैं अब क्या लिखूंगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहां पे एक सेंटेंस ऐड करता हूं, okay, let us let us consider, ठीक है, हम कंसीडर करते हैं without loss, without loss of generality, okay, let हम क्या कहेंगे, without loss of, okay, without loss of generality हम क्या कंसीडर करेंगे, m is not equal to n, without loss of generality. इसका मतलब इस प्रॉब्लम को किसी भी प्रकार का हम हार्म नहीं करेंगे, किसी भी प्रकार की ईजा इस प्रॉब्लम को नहीं पहुंचाएंगे, दुख नहीं पहुंचाएंगे, और सीधे सीधे हम यहां पे कंसीडर करेंगे क्या, m is not equal to n। अगर m is not equal to n, इसका मतलब क्या, देयरफॉर देखिए m plus m is not equal to n, इसका मतलब m minus n is not equal to zero. ये m minus n is not equal to zero रहेगा तभी हम जीरो को m minus N से डिवाइड कर सकते हैं, अदरवाइज m minus N से डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि अगर ये जीरो रहेगा तो जीरो अपॉन जीरो तो नहीं ले सकते हम, जीरो से किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि कोएफिशिएंट का भागाकार का डेफिनेशन क्या है, हम उसी नंबर से डिवाइड कर सकते हैं जो नंबर नॉन जीरो रहेगा। जीरो नंबर से हम किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं कर सकते। तो उसे, उसे स्ट्रांग करने के लिए, कंडीशन स्ट्रांग बनाने के लिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, without loss of generality m is not equal to n. अगर m is not equal to n है, therefore m minus n is not equal to zero. अगर m minus n non zero है, is not equal to zero है, तो इस जीरो को हम m minus n से डिवाइड कर सकते हैं, अदरवाइज हम m minus n से डिवाइड नहीं कर सकते। इसका मतलब a plus m plus n minus one into d equal to हमारे पास रहेगा जीरो, और इसे कहेंगे हम फर्स्ट। ओके, हमें क्या प्रूव करना है, show that m plus nth term of A P is zero. अब ये m plus nth, ध्यान दीजिए, m plus nth term of A P हम किस प्रकार से कंसिडर करेंगे। देखिए nth term का फॉर्मूला है, बस उसी फॉर्मूला को m plus n के लिए तैयार करना है। मतलब t suffix m plus n, okay, t के पैर के पास हम m plus n लिख रहे हैं, मतलब suffix t suffix m plus n equals to a plus n का value m plus n minus one into d रहेगा। Okay, what is a plus m plus n minus one into d, a plus m plus n minus one into d, इसका वैल्यू जीरो है। इसका मतलब t suffix m plus n equal to zero, और यहाँ पे हम लिखते हैं यूजिंग फर्स्ट। सपोज हमने यहाँ पे फर्स्ट को यूज किया है, t suffix m plus n equal to zero मिला। इसका मतलब क्या, m plus nth term of A P is zero. Okay, hence proved. ये हमें प्रूव करना था, m plus nth term of A P हमें जीरो प्रूव करना था। तो इस प्रकार से हमने t suffix m plus n equal to क्या प्रूव किया है, जीरो। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट। थ्री का लास्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे हमें क्या दिया है, rupees thousand is deposited at ten percent simple interest, सरल ब्याज जिसे हम कहते हैं टेन परसेंट है simple interest. Okay, check if the interest amount at the end of every year is in AP. Okay, यहां पे amount of amount at the end of year ये एपी में है। Okay, if the interest, if this is an AP then find the amount of the interest after twenty years. After twenty years हमें इंटरेस्ट यहाँ पे फाइंड करना है। For this complete the following activity. देखिए यहाँ का जो इंटरेस्ट है ये सिंपल इंटरेस्ट है, और जो इंटरेस्ट है ये एपी में है। If the interest amount at the end of every year is in AP, okay, तो ये सिंपल इंटरेस्ट भी जो है ये एपी में है। अगर ऐसा है तो हमें इस एक्टिविटी को कंप्लीट करना है to find the amount of the interest after 20 years. 20 साल के बाद उसका इंटरेस्ट क्या रहेगा उस अमाउंट का, ये यहाँ पे हमें फाइंड करना है। कितना कितना डिपॉजिट हुआ है, थाउजेंड, थाउजेंड रुपीज यहाँ पे डिपॉजिट किए गए हैं। ओके, नाउ सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला हमें पता है, P into R into N upon hundred. P is the P is the principal amount, R is the rate and N is number of, हम कितने टर्म्स के लिए यहाँ पे उसे यूज कर रहे हैं। Okay, now simple interest after one year, तो यहाँ पे ये, ये नंबर ऑफ टर्म्स मतलब ये पूरे ईयर में रहेंगे, एन जो है ये ईयर में रहेगा। Now simple interest after one year is thousand into ten into one upon hundred. अब ये दो जीरो देखिए, ये दो जीरो इस दो जीरो के साथ कैंसिल हो गए तो ये टेन बचेगा, ये ten into ten hundred into one it will be hundred, तो यहाँ पे रहेगा hundred. Now simple interest after two years, thousand into ten into two, two क्यों लिया है, अब एन यहाँ पे टू बनेगा, टू ईयर्स है। फिर से ये दो जीरो इस दो, ये टू जीरो के साथ कैंसिल होंगे, ten into ten hundred, hundred into two it will be two hundred. बहुत ही सिंपल है। उसी प्रकार से सिंपल इंटरेस्ट आफ्टर थ्री ईयर्स, तो ये यहाँ पे रहेगा थाउजेंड, फिर यहाँ पे रहेगा टेन और यहाँ पे बनेगा थ्री, ठीक है ना, आफ्टर थ्री ईयर्स है तो यहाँ पे एन का वैल्यू थ्री है। फिर ये टू जीरो टू जीरो के साथ cancel, ten into ten hundred into three, ये मिलेगा यहाँ पे हमें three hundred. Now according to this the simple interest for, देखिए फर्स्ट ईयर का कितना है, वन ईयर का हंड्रेड, टू ईयर का टू हंड्रेड, थ्री ईयर का थ्री हंड्रेड, उसी प्रकार से फोर ईयर का फोर हंड्रेड रहेगा, फाइव ईयर का फाइव हंड्रेड रहेगा और सिक्स ईयर का सिक्स हंड्रेड रहेगा, ठीक है। नाउ रिस्पेक्टिवली, तो इस प्रकार से वहां पे सिंपल इंटरेस्ट मिलेगा। बहुत सिंपल है, वन ईयर का हंड्रेड, टू ईयर का टू हंड्रेड, थ्री ईयर का थ्री हंड्रेड, उसी प्रकार से फोर ईयर का फोर हंड्रेड, फाइव ईयर का फाइव हंड्रेड और सिक्स ईयर का सिक्स हंड्रेड रहेगा। नाउ फ्रॉम दिस डी, अब डी हम क्या लेते हैं, कॉन्जिक्यूटिव टर्म का डिफरेंस, 200 माइनस हंड्रेड हंड्रेड, फिर यहाँ पे 300 माइनस टू हंड्रेड हंड्रेड, फिर यहाँ पे 500 माइनस फोर हंड्रेड हंड्रेड, six hundred minus five hundred hundred. तो इसका मतलब यहाँ का कॉमन डिफरेंस हंड्रेड रहेगा और फर्स्ट टर्म जो है ये भी यहाँ पे हंड्रेड है। ओके, फर्स्ट टर्म हंड्रेड है, कॉमन डिफरेंस भी यहाँ पे कितना हंड्रेड है। Now amount of simple interest after twenty years, तो ये यहाँ पे हमें nth term का जो nth term का जो फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई किया जा रहा है आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स, मतलब n इक्वल्स टू ट्वेंटी सब्स्टिट्यूट करना है। n इक्वल्स टू अगर ट्वेंटी सब्स्टिट्यूट किया, देखिए a कितना है हंड्रेड है, n इक्वल्स टू ट्वेंटी सब्स्टिट्यूट किया, d भी यहाँ पे कितना है हंड्रेड है। अब इसे हम कैलकुलेट करेंगे बाजू में, देखिए आंसर कितना आता है। ये क्या रहेगा, देखिए ये मिलेगा हमें हंड्रेड प्लस नाइनटीन इंटू हंड्रेड ऐसे मिलेगा। ये hundred plus twenty minus one nineteen, nineteen into hundred, इसका मतलब हंड्रेड प्लस कितना रहेगा 900, 100 plus 900 it will be 2000। तो ये जो है ये टी ट्वेंटी का वैल्यू हमें मिलेगा 2000, 2000। Okay, amount of simple interest after 20 years will be rupees 2000। तो amount of simple interest, simple interest का जो अमाउंट है आफ्टर 20 इयर्स ये बनेगा यहाँ पे रुपीज 2000। ओके, हमें यही पूछा गया है, हमें क्या फाइंड करना था, then find the amount of the simple interest, मतलब इंटरेस्ट आफ्टर 20 इयर्स, या एक्टिविटी उसके लिए हमने हमें कंप्लीट करना था यो, तो इसका आंसर रहेगा यहाँ पे 2000। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो लेक्चर में हमने problem set 3 का क्वेश्चन नंबर 9 से सॉरी क्वेश्चन नंबर 10 से लेके क्वेश्चन नंबर 14 तक सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन को बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस किया है। यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। देखिए फ्रेंड्स, हम हर एक चैप्टर का थ्योरेटिकल पार्ट बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस कर रहे हैं, हर एक प्रैक्टिस सेट के हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह सीख रहे हैं। प्रॉब्लम सेट के हर एक चैप्टर के हर एक प्रॉब्लम सेट के हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को भी यहाँ पे हम बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम या आपके लिए दिलो जान से एफर्ट्स लगा रहे हैं। तो देखिए मेरी आपसे वैसे रिक्वेस्ट रहेगी, अगर हम आपके लिए इतना सब कुछ कर रहे हैं तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इन वीडियो को, ये अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आपके पूरे फ्रेंड के साथ इन वीडियोस को अवश्य शेयर कीजिए। वीडियो देखे बाद लाइक कीजिए, एक अच्छी सी कमेंट मुझे सेंड कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे व्यूज़ बढ़ना ज़रूरी है, सब्सक्राइबर बढ़ना ज़रूरी है, लाइक्स आना ज़रूरी है और अच्छे कमेंट्स भी मिलना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम आपके लिए बिल्कुल फ्री में पूरा कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप भी हमारे साथ पूरे ताकत से, पूरे जोश से हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए। पूरे साल भर हम मैथमेटिक्स का बहुत ही अच्छी तरह से प्रिपरेशन करेंगे। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको Maths part 1 और पार्ट 2 दोनों पार्ट के हर चैप्टर के वीडियो लेक्चर के प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने प्रोवाइड किया है। उस लिंक को यूज़ करके आप उस चैप्टर के हर एक वीडियो लेक्चर को वहां पे बहुत ही अच्छे तरह से देख सकते हो और अपना खुद का प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.